हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यहाँ पर मैं बनाने जा रही हूँ Kale Chane Ka Nasta, जिसे आप शाम सुबह कभी भी खाइए, बहुत ज़्यादा चटपटा और स्वादिष्ट लगती है। तो उसके लिए मैंने एक कटोरी भिगोया हुआ चना ले लिया है और दो मीडियम साइज़ के स्लाइस में कटे हुए प्याज और दो हरी मिर्च। ये हरी मिर्च काफ़ी तीखी है, अगर आपकी कम तीखी है तो चार पाँच हरी मिर्च ले सकते हैं। वैसे तीखा आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इधर हमने एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है, उसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल, आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। ये जो जीरे का फोरन है वो चने के नाश्ता में बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें एक साथ प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन प्याज और हरी मिर्च को हमें फ्राई नहीं करना है, बस मिक्स करने के बाद ही इसमें हम चना डालेंगे और कुछ मसाले डालेंगे। फिर सारी चीज़ों को साथ में फ्राई करेंगे। तो ये हमारा चना है, अब मैं इसको इसमें डाल देती हूँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। फिर इसमें जाएगा चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। बस इतने ही मसाले डालने हैं, बहुत ज़्यादा मसाला और तेल का इस्तेमाल नहीं होता है इस नाश्ते में। तो अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक साथ सारी चीज़ों को फ्राई करेंगे ढक्कन लगा करके। और बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है ताकि ये बेस में जले नहीं। पाँच छः मिनट हो गए हैं ढक्कन लगा करके कुक करते हुए। तो चलिए अब ढक्कन हटा करके चेक करते हैं। तो यहाँ प्याज और चने दोनों ही 90% कुक हो चुके हैं। तो बाकी के 10% हम इसे खुले में बिना ढक्कन लगाए ही पकने देंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम अभी ही डाल देंगे। ये ऑप्शनल है दोस्तों, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे चलाते हुए दो मिनट तक भुनेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, चना और प्याज दोनों ही अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये जो सारा प्रोसेस था वो हमने लो मीडियम फ्लेम पर ही किया था चने को कुक करने का।
क्योंकि ये जो चने हैं वो कच्चे चने हैं तो इन्हें हमें कुक भी करना होता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये चने कुक कैसे हुए। तो ये जो प्याज है वो नमक डालने के बाद हल्का हल्का पानी छोड़ता है, तो उसी पानी से धीरे धीरे लो मीडियम फ्लेम पर हमने सारी चीज़ों को मिक्स करके पकाया है। तो इसकी वजह से सारी चीज़ों का फ्लेवर चने के अंदर बहुत ही अच्छे से आ जाता है। आप इस नाश्ते को इस तरीके से गर्मा-गर्म बना करके सुबह या शाम कभी भी सर्व करें, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये रेसिपी पसंद आई होगी।
अगर आप लोग को और भी ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ देखनी है तो हमारे चैनल पर विज़िट करें। मैंने वहाँ बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई है और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद भी किया है, बहुत सराहा है। तो मिलते हैं एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you.